स्टंट में चीटिंग की तो बाहर हुए शिविंग नारंग, प्रोडक्शन पर भढ़के फिर पॉच्छ रहा हॉस्पिटल, पर हेलो गाइस में हुजोती और आप देख रहे हैं बिग हेटलाइन्स दोस्तो स्टंट बीस्ट रियालिटी शो खत्रो की खिलाडी सीजन 10 को टी आरपी रेटिक्स में जबदस रिस्पॉंस मिल रहा है रोही शेटी के मोस्ट पॉपिलर शो की दसवी सीजन में कई सारे खताना क्विस्ट और टन्स आ रहे हैं और डी सारे स्टंस भी शो में गई ऐसे स्टंस को इंट्रियूस किया गया है जो खत्रो की खिलाडी की इतिहास में पहली बाग हुए है बिदे एपिसोड में एक स्टंट के दोरान टीवी के चॉकलेटी हीरो शिविंग नारं को अस्पिताल ली जाया गया है द्रेसल अधा खान, धर्मेश, करण, पटेस, शिविंग, नारं और बलराज को टास्ट साथ में परफॉर्म करना था अधा खान ने चारों लड़कों को टफ कॉम्पेटिशन दिया है टास्क के मुताबिक सभी पाचू कंटेस्टन को बंकर में लॉक किया गया था इस दोरान बंकर के अंदर आसू गैस छोड़ी गई पूरे स्टन के दोरान कंटेस्टन को आखो और मूग को बीना कवर किये बैठना था स्टन में कोई टाइम लिमिट नहीं थी इस टास्क के दोरान जो भी बंकर के अंदर दीर तक बैठेगा वो टास्क चितेगा टास्क शुरू होती ही बलराज जर के मारे बंकर से बाहर निकल गाए फिर रोही शेटी ने बलराज को काफी मोटिवेट किया जिसकी बात बलराज फिर से अंदर गए लेकिन कुछ ही मिन्टों की में बाहर आ गए फिर करन पटिल और धर्मेज भी बाहर आ गए अंध में अदाखान और शिविंग ही बच्चे अदाखान और शिविंग ने अपना चेहरा और आखों को कवर करने की पूरी कोशिश की लेकिन रोही शेटी ने दोनों को ऐसा ना करने की वार्निंग दी लेकिन शिविंग नारण नहीं माने वो अपना मूँ ढखने की कोशिश करते रहे बाद में रोही शेटी ने उन्हें निश्काशित कर दिया इससे शिविंग नारण घुसे में आ गए शिविंग ने दूद का पैकेट लेने से भी साफ मना कर दिया जो उन्हें आसू गयास के इफेक्ट से बचाता प्रोडक्शन टीम के साथ भी उन्होंने काफी बहस की आदा इंस्टन्ट की विनर बनी है तो वह शिविंग नारण समित बाकी लड़कों को फियर फंडा मिला है एलिमिनेशन स्टन्ट के दौरान रोही शेटी ने बताया है कि शिविंग ये स्टन्ट नहीं करेगे आसू गयास की इफेक्ट की वज़़ा से उन्हें अस्पतार ले जाया गया है शिविंग की जगा उनका स्टन्ट मलिशका ने किया है तो दोस्तों इसको लेकर क्या है आपकी राए कमेंट करके जरूर बताए और हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें